नमस्कार दोस्तों, मैं अजीत साहब का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप अवधेश प्रताप सिंह विश्वविद्यालय रीवा के अंडर ग्रेजुएट या फिर पोस्ट ग्रेजुएट के फाइनल ईयर या फाइनल सेमेस्टर के स्टूडेंट है, तब आप जो अपना एग्ज़ाम का admit card है उसको कैसे डाउनलोड करें, क्या प्रोसेस है, पूरी जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखें, चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि हमारे चैनल पे जो भी नई अपडेट है वो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको सर्च करना है A P S U dot M P online dot G O V dot in. ये दोस्तों अवधेश प्रताप सिंह विश्वविद्यालय की ऑफिशियल वेबसाइट है, जिसमें आपको एग्ज़ाम फॉर्म या अन्य जो भी फॉर्म्स होते हैं आप यहाँ से फिलअप कर सकते हैं। इसको ओपन करने के बाद दोस्तों यूनिवर्सिटी के बारे में थोड़ा जानकारी आपको मिलेगी। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे, एक ऑप्शन मिलेगा सर्विसेज का। इस सर्विसेज वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा, जिसमें आपको कुछ इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन मिलेंगे। तो थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल स्क्रॉल करते जाएं और एक ऑप्शन मिलेगा दोस्तों नवीन सूचनाएं का, तो आपको उस पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आप जब इस पर क्लिक करेंगे, थोड़ा नीचे स्क्रॉल करते जाएंगे तो आपके सामने एक ऑप्शन मिलेगा स्टूडेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम का, यानी दोस्तों एस आई एस। वहाँ पे आपको दोस्तों अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड को फिल करके लॉगिन करना है। तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक नया पेज ओपन होगा जो कि कुछ इस तरीके का होगा। तो दोस्तों जैसे ही क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जब आप ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तब दोस्तों आपको यूज़र नेम और पासवर्ड मांगेगा। यूज़र नेम आपका एनरोलमेंट नंबर और पासवर्ड, जब आपने इस एस आई एस का रजिस्ट्रेशन किया होगा उस टाइम पे जो आपने पासवर्ड क्रिएट किया होगा उसको फिलअप करें और यहाँ पे कैप्चा कोड को फिल करके लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। जब आप इस ऑप्शन को पूरा सही से फिलअप कर लेते हैं तब दोस्तों आप इसमें लॉगिन हो जाएंगे। तो दोस्तों लॉगिन करने के लिए इस पर क्लिक करें। तो दोस्तों लॉगिन होते हुए सबसे पहले आपका फ़ोटो और आपका जो डिटेल्स है आपके सामने शो होगा। तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने शो होगा, जहाँ पे आपको दोस्तों एक ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड admit card. तब दोस्तों आपको डाउनलोड admit card वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप डाउनलोड admit card वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा, जहाँ पे आपका एनरोलमेंट नंबर और सीज़न का एक ऑप्शन मिलेगा। तो आपके सामने सीज़न में आपको सेलेक्ट एग्ज़ाम सीज़न का एक ऑप्शन पे जब आप क्लिक करेंगे दोस्तों, तब आपको यहाँ पे एक ऑप्शन को सेलेक्ट करना रहेगा जो कि कुछ इस तरीके के रहेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक ऑप्शन मिल रहा है दिसंबर एग्ज़ाम, एग्ज़ाम 2020, जून 2020 एग्ज़ाम। तो आपको अगर सेमेस्टर एग्ज़ाम है तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और ईयरली एग्ज़ाम है तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आप जो भी आपका एग्ज़ाम हो उसको आप सेलेक्ट कर लें।
उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सेमेस्टर सेलेक्ट करने के लिए बोलेगा। तो अगर आप ईयरली स्टूडेंट है तो आपको सामने ईयर का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको जो भी आप ईयर में हैं तो आप उसको सेलेक्ट कर लें। तो जैसा कि थर्ड ईयर का है, फाइनल ईयर का, तो आप थर्ड ईयर को सेलेक्ट कर लें। अब दोस्तों यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा ब्रांच मोड का। तो ब्रांच वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप रेगुलर स्टूडेंट हैं, A T K T, E X, private या फिर दोस्तों डिस्टेंस या सप्लीमेंट्री जो भी आपका है आप उसको सेलेक्ट कर लें। और रेगुलर वाले हैं तो रेगुलर पे क्लिक करके इस कैप्चा कोड को यहाँ पे फिलअप करें और सर्च वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर दें। जैसे ही सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा, जहाँ पे आपका पूरा पर्सनल डिटेल और जो भी आपके कॉलेज का सेंटर, एग्ज़ाम सेंटर, ये सब डिटेल यहाँ पे आपको मिल जाएगा। यहाँ पे नाम आपको मिल जाएगा, enrolment number, roll number, date of birth, जो भी आपका डिटेल है वो शो होगा। नीचे में आपका जो एग्ज़ाम की टाइमिंग है वो भी पूरी क्या कहते हैं दोस्तों, जो एग्ज़ाम का पेपर्स है वो सब डिटेल शो होगा, जो कि कुछ इस प्रकार का होगा। यहाँ पे सब्जेक्ट और जो एग्ज़ाम का पेपर कोड होगा वो सब आपको मिल जाएगा। यहाँ पे जो एग्ज़ाम रजिस्ट्रार है उसका सिग्नेचर मिल जाएगा। नीचे में आप देख सकते हैं कुछ निर्देश मिल जाएगा और यहाँ पे एक प्रिंट आउट करने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप इस प्रिंट वाले ऑप्शन पे करके प्रिंट कर सकते हैं। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप अपना सेमेस्टर, ईयर, एग्ज़ाम का जो admit card है डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।